हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Study Roof में। आज हम लोग जिस टॉपिक पर बात करेंगे उसका नाम है समाजीकरण, और आज हम लोग इस टॉपिक के बारे में जानेंगे कि समाजीकरण होता क्या है और ये इतना ज़रूरी क्यों है। क्या कोई ऐसा है जो बगैर समाजीकरण के भी अपना विकास कर सकता है या फिर समाजीकरण विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इससे पहले मेरी कई क्लासेस हो चुकी हैं, जैसे शिक्षण विधियों को लेकर और विकास के सिद्धांत को लेकर, विकास के चरणों को लेकर मेरी बहुत सारी क्लासेस हो चुकी हैं। ठीक है, तो अगर आपने उनको नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उनको देख सकते हैं, वो सारी वहां पर मौजूद हैं। और अब मेरे आपसे अनुरोध है कि ये वीडियो लास्ट तक देखें, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो CTET में बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए और आपके काम आ सकती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि समाजीकरण होता क्या है आखिर। तो समाजीकरण देखिए एक ऐसी चीज़ है, अगर हम बात करें तो एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक जो बायोलॉजिकल चाइल्ड है वो अपनी कल्चरल आइडेंटिटी को जानता है या कल्चरल आइडेंटिटी बनाता है। यानी एक तरीके से अगर हम कहें, ठीक है, तो जो बायोलॉजिकल आइडेंटिटी है उसकी, ठीक है, उससे कल्चरल आइडेंटिटी की ओर जाने वाली प्रक्रिया को ही हम क्या कहते हैं, समाजीकरण कहते हैं। ठीक है, ये इसकी डेफिनेशन हो गई। मतलब समाजीकरण में एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कि जो समाज है, जो कल्चर है, उसके वैल्यूज जो है वो सारी चीजें आप उनमें सीखते हैं। ठीक है, और समाजीकरण हमारे विकास के लिए बहुत जरूरी है। आपको याद होगा जब पहला वाला लेक्चर मैंने आपको बताया था वहां पर कि विकास की कौन-कौन सी तरीके होते हैं, कौन-कौन सा विकास होता है, तो वहां पर मैंने आपको कई चीजें बताई थी कि देखिए एक तो फिजिकल डेवलपमेंट हमारा होता है, और फिजिकल डेवलपमेंट में मैंने आपको बताया था कि ये दो तरीके के होते हैं, ठीक है, ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट और फाइन मोटर डेवलपमेंट। और उसके बाद मैंने आपको बताया था कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट हमारा होता है, या इसको बौद्धिक विकास भी कहते हैं। और उसके बाद जो तीसरा स्फीयर मैंने आपको बताया था वो था कि हमारा सोशल डेवलपमेंट होता है। ठीक है, ये हमारे विकास की चीजें हैं। तो सोशल डेवलपमेंट की अगर बात करें तो यहां पर मैंने आपको बताया था कि इमोशनल डेवलपमेंट भी होता है, मोरल डेवलपमेंट भी हमारा होता है, कल्चरल डेवलपमेंट भी हमारा होता है, और यहाँ पर वैल्यूज भी हमारी बनती हैं। ये सारी चीजें मैंने आपको वहां बताई थी। इसका मतलब एक बात तो निश्चित है देखिए कि विकास में समाज की अहम भूमिका है और समाज के साथ ही विकास होगा, इसके बगैर विकास नहीं हो सकता। क्योंकि अगर इसके बगैर आपका विकास हो रहा है तो या तो आप भगवान हैं और या तो फिर आप जानवर हैं। क्योंकि जानवर में समाजीकरण की उनमें भी कुछ हद तक होती है, जैसे वो भी देखे ग्रुप बनाकर रहते हैं और उनमें भी एक नॉर्म्स होता है। जैसे अगर एक कुत्ता भौंक रहा है तो बिरादरी का सवाल है, दूसरा भी भौंकेगा, ऐसा नहीं हो सकता। तो कुछ नॉर्म्स उनमें भी हैं, मतलब बहुत लोअर लेवल का समाजीकरण तो उनमें भी होता है। लेकिन हम फिर भी हम ये कहते हैं, अगर हम देखें कि अरिस्टोटल क्या कहते हैं, तो वो कहते हैं कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। यह किसका कथन है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है या एक सामाजिक जानवर है, जो भी कह सकते हैं आप, एक सामाजिक प्राणी है।
ये अरस्तु का कथन था, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी। तो यहां से हमने ये सीखा कि समाजीकरण होता क्या है, समाजीकरण आखिर उसको कहते क्या है और उसका विकास में क्या योगदान है, क्या उसके बिना विकास संभव है या उसके साथ ही विकास किया जा सकता है। ये सारी चीजें हमने समझी। अब हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से स्तर हैं समाजीकरण के, तो उसको भी देख लेते हैं। अगर समाजीकरण के स्तर की बात करें तो देखिए सबसे पहले आता है हमारा प्राइमरी समाजीकरण या प्राइमरी सोशलाइजेशन, इसको हम लोग कहते हैं प्राथमिक समाजीकरण। प्राथमिक समाजीकरण। द्वितीय स्तर पर आता है सेकेंडरी सोशलाइजेशन, सोशलाइजेशन या द्वितीयक या द्वितीय समाजीकरण। तीसरे स्थान पे आता है एंटीसिपेटरी, एंटीसिपेटरी सोशलाइजेशन, इसको कहते हैं अग्रिम या सहभागी समाजीकरण। उसके बाद देखिए जो चौथा है, आपको दिख नहीं रहा होगा, चलिए दिख रहे, लिख देते हैं, वह डेवलपमेंटल सोशलाइजेशन, या इसको कहते हैं विकासात्मक समाजीकरण, विकासात्मक, विकासात्मक समाजीकरण। और उसके बाद जो हमारा लास्ट होता है वो है पुनः समाजीकरण। ठीक है, ये हमारा पुनः समाजीकरण है। ये हमारी पांच स्तर होते हैं, पांच स्टेज होते हैं जिनसे हमारा समाजीकरण होता है। तो एक एक को विस्तार से हम लोग जानेंगे कि हमारा कौन सा क्या है। देखिए अगर मैं आपसे बात करूं तो सबसे पहले प्राथमिक को लेकर चलते हैं। अगर मैं आपसे ये कहता हूं कि प्राथमिक समाजीकरण क्या होता है, तो आपको कम से कम देखकर यह तो पता चल रहा होगा कि ये इनिशियल स्टेज है या मतलब अभी शुरू ही हुआ है। किसी तरीके से आप ये कह सकते हैं कि समाजीकरण का जो स्फीयर है उसमें अभी बच्चा एंटर करना ही शुरू किया है। और सबसे पहले जिससे इंटरेक्शन होता है, जिससे हमें सामाजिक चीजें या पहला हमारा आलिंगन जिस चीज से होता है समाजीकरण के विकास में, उसे ही हम प्राथमिक समाजीकरण कहते हैं। कैसे देखिए, सबसे पहले जो बच्चा है वो अपने फैमिली से, अपने परिवार से ही चीजों को पाता है और अपने परिवार से ही चीजों को सीखता भी है। परिवार से उसे क्या मिलता है, देखिए कुछ नैतिक शिक्षाएं मिलती हैं, कुछ नैतिक शिक्षाएं वो ग्रहण करता है। और देखिए कुछ कल्चरल वैल्यूज कुछ सीखता है, कल्चरल वैल्यूज जिसे हम कहते हैं प्रथा वगैरह, या हमारे घर में ऐसी प्रथा है जैसे बड़ों के पैर छूना या बड़ों के आदर करना, ठीक है, ये नैतिक शिक्षा भी आती है और हमारे कल्चरल वैल्यूज में भी आता है, जैसे किस डायटी को आप पूज रहे हैं या कौन हमारे कुल देवता हैं, ऐसी सारी चीजें आती हैं, ठीक। और उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ से सोशल नॉर्म्स सीखने के साथ साथ वो बहुत सारी अन्य चीजें भी सीखता है, जैसे नैतिक शिक्षा और कल्चरल वैल्यूज हो गई, और अपने आसपास के लोगों को जानता है और अपने पर्यावरण से इंटरेक्ट करता है। तो ये सारी चीजें प्राथमिक समाजीकरण का हिस्सा है और यहाँ पर इस स्तर पर प्राथमिक समाजीकरण होता है। अगर मैं बात करूं कि ये कितने वर्ष के लिए, तो देखिए ये इन्फेंसी, लगभग जब बच्चा इन्फेंसी स्टेज में होता है, इन्फेंसी स्टेज में ये समाजीकरण उसका चालू हो जाता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं द्वितीयक समाजीकरण, और द्वितीयक समाजीकरण क्या होता है, ये द्वितीय चरण है समाजीकरण का, ये हमारा सेकेंडरी सोशलाइजेशन है या द्वितीयक समाजीकरण। तो इसमें आपको पता चल रहा होगा कि बच्चा जब अपने पहले परिवेश या पहले सामाजिक पर्यावरण परिवेश से बाहर निकलता है, जैसे अपने परिवार से, तो सबसे पहले कौन आता है, उसके पड़ोसी आते हैं, उसके स्कूल आते हैं, उसका दोस्त, उसके अपने दोस्त का जो है ग्रुप आता है जिसे पीर ग्रुप कहते हैं, वो सारे लोग आते हैं और ये सारी चीज़ें एक नए सोशल नॉर्म्स और एक नई शिक्षा देते हैं। जैसे स्कूल में जाता है तो स्कूल में वो समाज के प्रति नई चीज़ें सीखता है। जैसे हम बात करें तो स्कूल में अपने बहुत सारी शिक्षाओं को सीखेगा, जैसे अपने आसपास के लोगों से कैसे बात करनी है, लोगों से कैसे बात करनी है, बड़ों से कैसे बात करनी है, अपने आसपास की चीज़ों को साफ रखना है और डिसिप्लिन क्या होता है, ये सारी चीज़ें वो सीखता है, जिससे उसका द्वितीय समाजीकरण प्रारंभ होता है। अपने मित्रों से भी वो सीखता है कि मित्रता निभानी क्या होती है, ठीक है, और बात करना या वादे करना, साथ में सहभागिता देना या इंटर टॉलरेंस जो आता है, क्योंकि जब जाहिर सी बात है ग्रुप में रहेगा अपने दोस्तों के तो कुछ बातों से वो डिसएग्री भी करेगा और एग्री भी करेगा, तो यहाँ से ये सारी वैल्यूज उसके अंदर डेवलप होती हैं। तो देख लेते हैं यहाँ पर, जैसे स्कूल हो गया, पीर ग्रुप हो गए, जिससे जिसे पीर ग्रुप का मतलब होता है उसकी मित्र मंडली जिसे कहते हैं आप, ठीक, स्कूल हो गया और उसके नेबर हो गए, पड़ोसी, ये सब द्वितीय समाजीकरण के फैक्टर्स हैं। और इसमें देखिए बच्चा क्या सीखता है, बच्चा कौन कौन सी वैल्यूज यहाँ पर सीखेगा। सबसे पहले तो वो अपने इन्वायरमेंट से इंटरेक्ट करेगा और कुछ इन्वायरमेंटल वैल्यूज वो स्कूल से सीखता है।
और उसके बाद देखते हैं तो पीर ग्रुप में होने की वजह से टॉलरेंस भी सीखता है और देखिए डिसिप्लिन भी वो सीखता है, ठीक है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो अपने आसपास साफ सफाई और चीज़ों को समाज के प्रति लाना या समाज के प्रति, समाज के प्रति, समाज के प्रति जागरूक रहना, ये सारे जो सोशल नॉर्म्स होते हैं उनको ये अपने पड़ोसियों से, अपने स्कूल से, अपने दोस्तों से, ये सारी चीज़ों से सीखता है। तो ये द्वितीयक समाजीकरण है। उसके बाद देखते हैं हम लोग हमारा जो तीसरा है एंटीसिपेटरी, एंटीसिपेटरी सोशलाइजेशन, एंटीसिपेटरी सोशलाइजेशन। और यहां पर हम लोग देखते हैं कि वो क्या सीखता है। देखिए एंटीसिपेटरी सिविलाइजेशन का मतलब होता है कि वो किसी एक ग्रुप में अपनी सहभागिता करना चाहता है। मान लेते हैं कि कोई एक ग्रुप है, कोई एक ग्रुप है चार छह बच्चों का, और वो क्या करता है, इसमें फिट होना चाहता है बच्चा, क्योंकि जाहिर सी बात है अकेले एकल रहने से जिंदगी पूरी नहीं होगी, एकल रहने से आप कुछ भी नहीं कर सकते, एकल तो जानवर भी रहते हैं। तो यहाँ पर यह चीज समझिएगा कि बच्चा जो होगा अपने आसपास चीजों को जो भी देखता है उसमें इन्वॉल्व होने की कोशिश करता है, मतलब अपनी सहभागिता देने की कोशिश करता है। तो जब वो इसमें अपनी सहभागिता देने की कोशिश करेगा तो क्या करेगा, इनके जैसे बनने की कोशिश करेगा, इनके जैसा बनने की कोशिश करेगा। अब ये कोई भी हो सकते हैं, ये इसका, इसकी मित्र मंडली भी हो सकती है जिसमें वो अपनी जगह बनाना चाहता है, अपनी जगह एक अपनी आइडेंटिटी बनाने की कोशिश करेगा, एक अपनी आइडेंटिटी बनाने की कोशिश करेगा। और इस चक्कर में क्या करता है, लोगों के जैसे, मतलब आ, उनके जैसे दिखने की कोशिश करेगा, या तो कोई रोल मॉडल होगा उनके जैसे दिखने की कोशिश करेगा, या तो कोई भी चीज़ें चलचित्र वगैरह मीडिया में देखता है, जैसे मान लीजिए कोई कार्टून ही देखेगा तो उसको इमिटेट करने की कोशिश करेगा, तो यहाँ पर इमिटेट करने की कोशिश करता है सिर्फ अपनी जगह बनाने के लिए। तो यहाँ पर क्या होता है, जब वो किसी का, किसी के साथ सहभागिता करने की कोशिश करता है तो बहुत सारे नॉर्म्स और वैल्यूज़ वो सीखता है और ग्रुप में मिलता है, तो वहाँ पर भी बहुत सारी चीज़ें उसे सीखने को मिलती हैं। तो यहाँ से उसका समाजीकरण, अग्रिम समाजीकरण या सहभागी समाजीकरण, यहाँ से उसका विकास शुरू हो जाता है समाजीकरण का। अब जो चौथा समाजीकरण है हमारा वो है विकासात्मक समाजीकरण। और विकासमा-, विकासात्मक समाजीकरण का मतलब होता है कि जब बच्चा कोई नए कौशल सीखता है या कोई नई स्किल सीखता है, जैसे उसका फैमिली बिजनेस हो गया। मैं अगर बात करूं चौथे का जो है इसका डेवलपमेंटल सोशलाइजेशन या विकासात्मक समाजीकरण तो यहाँ पर देखिए बच्चा क्या करता है, कौशल सीखता है या स्किल सीखता है, और ये इसका या तो फैमिली बिजनेस हो सकता है, जैसे अगर कहें कि कोई हैंडीक्राफ्ट के लिए सीख रहा है या कुछ भी ऐसा हैंडीक्राफ्ट है या कोई भी ऐसी कलाकारी जो उसके स्किल को डेवलप करने में सहायक हो रही हो, तो यहाँ पर उसका क्या होता है, जैसे आप एक चीज समझिए, मैंने आपको क्यों कहा कि वो आ, कोई फैमिली बिजनेस जैसे हैंडीक्राफ्ट का एग्जांपल हम लोग लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक चीज आप समझिएगा कि सपोज कीजिए कोई टॉय बनाने वाला है, ठीक, कोई एक टॉय बनाने वाला है, तो ये प्रथा रहेगी कि ये जो कला है ये पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ती रहे। तो ये एक सामाजिक वैल्यू होगी किसी जाति के लिए या आप कहें कि किसी टॉय बनाने वाले के लिए, ठीक, जैसे बहुत सारे होते हैं ना नाई या कुम्हार, ये लोग जो है जो समाज में अपना रहते हैं कि हमारी जो ये कलाकारी है, जो हमने हमारा ये ज्ञान है, हमारा ये जो कौशल है, ये पीढ़ी दर पीढ़ी हमारा आगे बढ़ता रहे और इनकी आने वाली पीढ़ियों पर हमेशा ये उत्तरदायित्व रहता है कि इसको अपनी अगली पीढ़ी तक बढ़ाना है। तो ये भी एक समाजीकरण है, ये भी सामाजिक एक मूल्य है। तो इस सामाजिक, ऐसे सामाजिक मूल्यों का विकास कहाँ पर होता है, डेवलपमेंटल सोशलाइजेशन में, और ये लगभग टीनेज के आसपास रहती है। और अंतिम चीज देखिए, अंतिम चीज समझने वाली ये है यहाँ पर रीसोशलाइजेशन या पुनः समाजीकरण, इस चीज को भी हम लोग देख लेते हैं और समझ लेते हैं कि ये क्या होता है। देखिए रीसोशलाइजेशन आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा, पुनः समाजीकरण कि एक बार समाजीकरण हो चुका है, अब दोबारा समाजीकरण होने की जरूरत है, तो क्यों होती है और ये किस केस में उत्पन्न होता है ये भी देख लेते हैं। देखिए रीसोशलाइजेशन और इसको कहते हैं पुनः समाजीकरण। ये तब होता है जब परिवेश बदलते हैं, जब परिवेश बदलते हैं, परिवेश बदलते हैं या लॉज एंड पॉलिसीज बदलती हैं, पॉलिसीज बदलती हैं या पर्यावरण बदलता है, बदलता है, ये तभी संभव होता है। पर्यावरण का मतलब होता है हमारे आस पास की चीजें जिनसे हम इंटरेक्ट करते हैं, हमारे आसपास की चीजें जिनसे हम इंटरेक्ट करते हैं, जिनसे हम इंटरेक्ट करते हैं, वो हमारा हो गया पर्यावरण। तो ये मतलब उदाहरण के लिए मैंने आपको बताया कि ये तीन चीजें ऐसी हैं जहां पर हमारा पुनः समाजीकरण होता है। फर्ज कीजिए आपका परिवेश बदल गया, आप गांव में रहते हैं, आप गांव में रहते हैं और आपका परिवेश बदल गया, आप शहर रहने के लिए चले गए, तो आपको जाहिर सी बात है बहुत सारी चीजें दिखेंगी। यहाँ पर गांव में वैल्यूज कुछ और होती हैं, यहाँ पर वैल्यूज कुछ हो और होती हैं। जैसे अगर मैं गांव की बात करूं तो यहाँ पर ज्वाइंट फैमिली का कॉन्सेप्ट आता है। यहाँ पर आप ज्वाइंट फैमिली में होते हैं, यहाँ पर बर्डन शेयर्ड होते हैं, यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटीज शेयर्ड होती हैं ज्वाइंट फैमिली में। लेकिन अगर शहर की बात करें तो यहाँ पर न्यूक्लियर फैमिली होती है और यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी, जाहिर सी बात है जब कोई बड़ा परिवार है नहीं तो रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ एक पर आएगी, एक ही जिम्मेदारी वहन करता है और सारी जिम्मेदारी उस पर होती है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, सोशल नॉर्म्स वगैरह हमारे बदल जाते हैं। जैसे यहाँ पर हमें पता होता है गांव में कि हमारा पड़ोसी कौन है और पड़ोसी को जब भी मदद चाहिए होती तो हम लोग तत्पर रहते हैं। लेकिन अगर शहर की बात करें तो हमें यही नहीं पता होता कि हमारे पड़ोस वाले फ्लैट में कौन रह रहा है। तो ये सारे हम देखते हैं कि यहाँ पर सोशल नॉर्म्स हमारे बदल रहे हैं। उसकी बात अगर हम करें, लॉज एंड पॉलिसीज जो हैं जब ये बदलती हैं तो भी हमारा रीसोशलाइजेशन होता है, हम नए समाजीकरण परिवेश में ढलने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर हम बात करें कि अमेरिका हो गया या ब्रिटेन हो गया, वहां पे सोशल वैल्यूज अलग हैं और यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर सोशल वैल्यूज अलग हैं। जैसे अगर हम बात करें तो अभी हाल ही का जो मुद्दा था हमारा, जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है उनको लेकर, एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी को लेकर भारत में अभी तक इन लोगों के अधिकार की बात नहीं होती थी। हालांकि बाहर, भारत के बाहर इनको अधिकार कहीं मिले हुए थे, लेकिन भारत में समाज ने इन्हें बहुत देर में अपनाया है। समाज हमारा ऐसा रूढ़वादी था कि इनको अपना नहीं पा रहा था। तो देखें कि बाहर के देशों से के मुकाबले वहां पर जो पॉलिसीज और लॉज थे उनके मुकाबले भारत की लॉज और पॉलिसीज को देखें तो यहाँ पर बहुत बड़ा चेंज है। और भारत ने फिर बाद में अपनी पॉलिसी इंप्लीमेंट की और इन्हें भी हमें अपने समाज में जगह देनी पड़ी जो कि पहले दे देनी चाहिए थी। तो ऐसे होता है हमारा पुनः समाजीकरण। जो पहले रूढ़वादी समाज चला आ रहा था और सोशल नॉर्म्स में हमारे ये था कि नहीं उनको कोई जगह नहीं मिल सकती, उनको कोई आइडेंटिटी नहीं मिल सकती, वो अब लॉज एंड पॉलिसीज की वजह से उनको उनका अधिकार मिल गया। तो ऐसे होते हैं ये लॉज एंड पॉलिसीज की वजह से भी पुनः समाजीकरण हो जाता है। और तीसरा है पर्यावरण बदलता है। तो ये तो बहुत अच्छा सा कॉन्सेप्ट देखिए, सपोज कीजिए कि आप हिमालय या हिमालयन एरिया में रह रहे हैं जहाँ पे बहुत बर्फ पड़ती है और एक लोग जो ट्रॉपिकल एरिया में रह रहे हैं जहाँ बहुत गर्मी पड़ती है, तो वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। लोग कहते हैं कि ट्रॉपिकल एरिया में जो रहते हैं बहुत सारी चीज़ों को टॉलरेट कर सकते हैं, लेकिन जो हिमालयन एरिया में रहते हैं वो बहुत सारी चीज़ों को टॉलरेट नहीं कर सकते। जो ट्रॉपिकल एरिया के लोग होते हैं वो काफ़ी <clears throat> मजबूत माने जाते हैं क्योंकि उन्हें बहुत संघर्ष करना पड़ता है। तो वहां पर भी अलग अलग सामाजिक वैल्यूज होंगी। तो ये थे हमारे पांच स्तर समाजीकरण के। अब आगे हम लोग देखेंगे कि वो कौन कौन से फैक्टर हैं, कौन कौन से एजेंट्स हैं जो समाजीकरण को कैरी करते हैं। वो कौन कौन से एजेंट हैं जो समाजीकरण को आगे बढ़ाते हैं या समाजीकरण करने में सहायक होते हैं। अगर इनकी हम बात करें, देख लेते हैं हम लोग एजेंट्स ऑफ सोशलाइजेशन।
एजेंट्स ऑफ सोशलाइजेशन। तो यहाँ पर मैंने अभी आपको पांच बताया, तो वहां से बहुत सारे एजेंट आप वहां पर देख सकते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला हमारा फैमिली ही हो गया। फैमिली एक ऐसी एजेंट है जो प्राथमिक स्तर पर हमारे समाजीकरण का विकास करती है। दूसरी अगर बात करें तो नेबर्स हो गए, हमारे पड़ोसी जो हैं। फिर देखिए हमारा पीर ग्रुप हो गया, जो मित्र मंडली है। उसके बाद अगर हम बात करें तो स्कूल हो गया, इसका भी बहुत अलग महत्व होता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पर आ, हमारा देखिए मीडिया भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। समाज पर मीडिया का प्रभाव ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मुद्दा है। ये हमेशा डिबेट में रहता है कि समाज में मीडिया का क्या प्रभाव है। लोग कुछ फेवर में कहते हैं कि नहीं मीडिया होना चाहिए, चौथा स्तंभ है, जाहिर सी बात है चौथा स्तंभ है नो डाउट, लेकिन क्या हमें परोसा जा रहा है, कौन सी क्वालिटी का मटेरियल हमें परोसा जा रहा है, इसका समाज पर बहुत असर पड़ता है। जैसे आप लोगों ने अभी हाल ही में उठ रहे विवाद और तांडव फिल्म के बारे में सुना ही होगा, तो इसका भी समाज पर बहुत प्रभाव पड़ता है। और ये भी मीडिया भी एक ऐसा एजेंट है जो समाजीकरण के विकास को आगे बढ़ाता है। और यहां से अगर हम बात करें तो यहां से हमारे कलीग्स हो गए, ये कलीग्स हो गए, या हमारा एनवायरनमेंट हो गया। तो ये सारे कुछ ऐसे तत्व हैं जो एजेंट्स ऑफ सोशलाइजेशन है, माने कि ये समाजीकरण को आगे बढ़ाने वाले वो तत्व हैं जो समाजीकरण के विकास में अपनी योगदान देते हैं। अब उसके बाद हम लोग देखते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग सोशलाइजेशन, यानी वो कौन से कारक हैं जो समाजीकरण को प्रभावित करते हैं। इन दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना, अगर आप ये सारी चीजें लिख लेंगे या नोट्स बना लेंगे तो आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। चलिए देखते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग सोशलाइजेशन, कौन कौन से फैक्टर्स हैं भाई सोशलाइजेशन को अफेक्ट करने वाले। फैक्टर्स अफेक्टिंग सोशलाइजेशन ये भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर कौन कौन से कारक हैं जो सोशलाइजेशन को अफेक्ट करते हैं, तो सबसे पहली बात तो देख लेते हैं, मैंने अभी आपको बताया लॉज एंड पॉलिसी, ये एक हो गया जो इफेक्ट करता है। अभी मैंने आपको एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी का उदाहरण देकर बताया कि कैसे हमारे वो सारे चीज़ें होते हैं जो उनको चेंज कर देते हैं। तो लॉज एंड पॉलिसी हो गई। और देखिए सिटीजनशिप, सिटीजनशिप या नेशनैलिटी जिसे हम कहते हैं, ये भी बहुत फर्क रखती है। देखिए अमेरिका की कुछ और सामाजिक वैल्यूज होंगी, भारत की कुछ और सामाजिक वैल्यूज हैं। जैसे भारत की सामाजिक वैल्यूज हैं कि ये सोने की चिड़िया है या विश्व गुरु है और ज्ञान का प्रादुर्भाव यहीं से हुआ है, ठीक। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ भी आ, अपना इफेक्ट करते हैं। दूसरी बात हो गई कल्चर, किसी जगह का जो संस्कृति होती है वो बहुत प्रभाव डालती है, किसी जगह की संस्कृति बहुत प्रभाव डालती है। और अगर हम बात करें जेंडर, तो जेंडर भी बहुत प्रभाव डालती है। उसके बाद अगर हम बात करें तो भाषा, लैंग्वेज, लैंग्वेज भी बहुत प्रभाव डालती है। देखिए जेंडर और दो चीज, इनमें अंतर जरा समझ लीजिएगा। एक तो है जेंडर हमारा, और दूसरा ही इससे है जेंडर जो होता है ये एक सामाजिक, यह एक सामाजिक इकाई है, ठीक। मतलब एक है हमारा ये जेंडर और दूसरा होता है लिंग, ठीक है। एक जेंडर है, दूसरा है हमारा बायोलॉजिकल लिंग जो हमें जन्म के समय प्राप्त होता है। तो जन्म से आप स्त्री या पुरुष हो सकते हैं, लेकिन आपका जेंडर मेल है या फीमेल ये समाज आपको देता है, ठीक। तो जन्म के समय आप कुछ भी हो सकते हैं। ये याद रखिएगा कि जो जेंडर है वो सामाजिक इकाई है और समाज इस बात का निर्णय करता है कि आप कौन हैं, ठीक। जैसे आप मेल हो सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि आपका इंटरेस्ट किसी और चीज़ में हो या गर्ली इवेंट्स में हो, तो आप क्या होगा कि समाज फिर उसको एक अलग टर्म देता है, जैसे ट्रांसजेंडर हो गया, ठीक। तो यहाँ पर ये जो जेंडर का कॉन्सेप्ट है ये समाज देता है, इस चीज़ को याद रखिएगा आप। और जो मैंने आपको अभी मॉक टेस्ट कराया है उसमें मैंने इसके दो क्वेश्चन डाले हैं, अगर आपने किया होगा तो वहां पर ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। तो ये याद रखिएगा कि जो जेंडर है वो सामाजिक इकाई है और ये टीटी में भी पूछा गया, UPTET में भी और CTET में भी, तो इस चीज को याद रखिएगा। इसीलिए समाजीकरण में जेंडर एक कारक है जो अलग तरीके से इसको प्रभावित करता है। जैसे फर्ज कीजिए कि आप तीन या चार साल में, अच्छा ये कहाँ प्रभावित करता है, अर्ली चाइल्डहुड में ही ये प्रभावित करने लगता है, अर्ली चाइल्डहुड में ही ये प्रभावित करने लगता है। वो अलग कॉन्सेप्ट अभी मैं आपको बताता हूं। यहाँ पर लैंग्वेज हो गया, पहले इसको देख लेते हैं। लैंग्वेज हो गया, लॉज एंड पॉलिसी हो गई, सिटीजनशिप हो गया, कल्चर हो गया और जेंडर हो गया। ये सारी चीजें वो है जो फैक्टर्स इफेक्ट करती हैं हमारे समाजीकरण को। और ये जेंडर एक सामाजिक इकाई है, ठीक है। एक चीज और छोटा सा इसमें रह गया, वो आप समझ लीजिए, ये जेंडर कॉन्स्टेंसी क्या होता है। जैसे मैं आपको अभी यहां बता रहा था कि जेंडर हमारा अर्ली चाइल्डहुड में, देखिए जेंडर कॉन्स्टेंसी क्या होता है। देखिए जेंडर आपका बच्चा क्या होता है कि जब अर्ली चाइल्डहुड में होता है, अर्ली चाइल्डहुड में, अर्ली चाइल्डहुड मैंने आपको बताया था कि दो से सात साल या छह साल, मतलब अलग अलग जगह पर आपको मिलेगा, लेकिन दो से सात साल के बीच में अर्ली चाइल्डहुड में जेंडर बच्चे को पता चल जाता है कि हमारा लिंग क्या है या समाज उसको कैसे देखता है। बच्चे को पता चलता है, अच्छी तरीके से वो वाकिफ हो जाते हैं कि भाई लड़का है, बॉय है या गर्ल है, बॉय है या गर्ल है, क्योंकि इन्फेंट तक तो वो चाइल्ड ही होता है, तो बॉय है या गर्ल है। अब देखिए यहां पर समाज अलग अलग नॉर्म्स तय कर देता है। जैसे अगर आप बॉय हैं तो भाई आप जाहिर सी बात है कार से खेलेंगे और आपके टॉयज ही अलग हो जाएंगे समाज में। और जैसे गर्ल हैं आप तो आपका गुड़िया आपके लिए ऐसी चीजें, जैसे मतलब बाय डिफॉल्ट आपको भले ही बाइक पसंद आए खिलौने में, टॉय में, या कार पसंद आए खिलौने में, लेकिन आपको गुड़िया दी जाएगी खेलने के लिए और आपके जो घरेलू काम है वो आपको सिखाए जाने लगेंगे। तो ये होता है कि समाज कैसे जेंडर कॉन्स्टेंसी अर्ली चाइल्डहुड में ही ये समाजीकरण अलग अलग चीजों में विभाजित कर देता है। तो इसलिए अगर हम यहां से कहें कि सबसे ज्यादा समाजीकरण किस अवस्था में होता है, तो सबसे ज्यादा समाजीकरण सबसे ज़्यादा समाजीकरण अर्ली चाइल्डहुड में होता है, अर्ली चाइल्डहुड में होता है। इसमें दोनों इंटरेक्ट करते हैं, हमारा इन्वायरमेंट भी और बच्चे खुद भी। तो सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें सोशलाइजेशन तो हमारे वो अर्ली चाइल्डहुड में होता है। तो ये थी आज की क्लास, और इसके सेकंड पार्ट में हम लोग देखेंगे कि वो कौन-कौन से स्टेजेस हैं हमारे सोशलाइजेशन के, और उसके बाद हम लोग देखेंगे यूरी ब्रोन कॉन बर्नर का जो है सिद्धांत कौन सा है, समाजीकरण का सिद्धांत, यूरी ने कौन सा सिद्धांत दिया था समाजीकरण के लिए, वो सारी चीज़ों पर चर्चा करेंगे इसके सेकंड पार्ट में। तब तक के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.